Hello everybody hello everybody this is Paras Mishra. तो यार आज की इस वीडियो में मैं आपको PIL कंप्लीट बता दूंगा कि कैसे होता है। बहुत ही इजी टॉपिक है, आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है यहाँ पे, यानी कि जिसको हम हिंदी में जनहित याचिका कहते हैं। तो देखो यार, इसका Public Interest Litigation कह लो, चाहे जनहित याचिका कह लो, चाहे आप इसको कुछ भी कह लो, ये पब्लिक के से रिलेटेड होता है। यानी कि ये आप इन शॉर्ट अगर मैं बताऊँ तो आप ये उसके लिए भी फाइल करवा सकते हैं जिसको आप जानते नहीं हैं। तो हमारा आता है कि Public Interest Litigation क्या होता है। तो कोई व्यक्ति लोगों की भलाई के लिए कोर्ट में जनहित याचिका फाइल करा सकता है। केस में टेररिज्म, बंधुआ मजदूरी, एसिड अटैक एक्सेट्रा एक्सेट्रा से रिलेटेड होता है। जनहित याचिका उन्नीस सौ छिहत्तर में मुंबई कामगार सभा बनाम अब्दुल थाई मामले में शुरू की गई थी और पहला PIL जो है वो बिहार के बिहार में उन्नीस सौ उन्यासी में जेलों में दयनीय स्थिति को दिखाता था, यानी कि जेल में दयनीय स्थिति के लिए बहुत ही क्रिटिकल कंडीशन किया जाता था कैदी कैदियों के साथ, उसके लिए PIL को दिखाया गया था। इसके बाद है Public Interest Litigation कैसे दायर करें। तो इसको दायर करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। ऐसी परिस्थितियों में जहां आपके कानूनी अधिकारों या लाइबिलिटीज़ की अवहेलना की जाती है, अदालत ने आपको जनहित याचिका दायर करने की शक्ति दी हुई है। यानी कि आप अदालत में जनहित याचिका दायर कर सकते हैं अगर आपके कानून का, आपके फंडामेंटल राइट्स वगैरह अगर वायलेट होते हैं तो। जनहित याचिका दायर करना कैसे दायर करना होता है, वही है, सेम टू सेम, कुछ नहीं करना है, इसमें भी वैसे ही है। यानी कि जनहित याचिका जैसे कि नाम से पता चलता है कि पब्लिक इंटरेस्ट से रिलेटेड होगा ये। जैसे कि मुकदमेबाजी शब्द का अर्थ है कानूनी कार्रवाई, यह एक पब्लिक पर्सन द्वारा की गई कानूनी कार्रवाई के लिए है। यह रूल वेलफेयर की रक्षा के लिए है। यह कल्याणकारी मामलों जैसे कि खतरनाक रिस्क, पॉल्यूशन और टेररिज्म के प्रोटेक्शन के लिए कोर्ट में मुकदमा दायर किया जाता है। ठीक है, तो ये कोई यार समझ गए होंगे। यानी कि पब्लिक से रिलेटेड जितने भी चीज़ें होती है, चाहे मान लो जिसमें आपका कोई रोल नहीं है, जैसे कि अगर मैं आपको एग्जांपल दूं तो अगर बहुत ही आपके घर के पास कोई बहुत बड़ी फैक्ट्री लग गई है और वहाँ पे बहुत पॉल्यूशन रहता है, तो आप करवा सकते हैं PIL, क्योंकि उससे आपको नुकसान हो रहा है, लेकिन आपके साथ साथ सौ हज़ार लोग ऐसे और हैं जिनको नुकसान हो हो रहा है। समझ रहे हो ना, उनकी लाइफ रेट कम हो रही है, यानी कि उनका मृत्यु दर बढ़ता ही जा रहा है, यानी कि वो साठ साल जिनको जीना होगा वो पचास साल जिएंगे और पचास साल जीने वाले पैंतीस साल। तो यही है। अगला आता है हमारा जनहित याचिका के माध्यम से दायर किया जा सकता है। जनहित याचिका के माध्यम से दायर किया जा सकता है। क्या दायर किया जा सकता है भाई, देखो क्या क्या दायर, किस लिए दायर किया जा सकता है। मोरल राइट या फंडामेंटल राइट का उल्लंघन मैंने बता दिया। गरीबों के ह्यूमन राइट को, किसी के ह्यूमन राइट का उल्लंघन किया जाता है, यानी कि आप देख सकते हो दिन प्रतिदिन न्यूज़ में आती रहती है कि एससी के साथ वायलेशन हुआ, एससी एसटी राइट्स जो होते हैं। कई आज भी यार गांव में ऐसे ऐसे घर देखोगे ना यार तुम, जहाँ पे लोगों को बैठने तक नहीं दिया जाता है, किसी छोटी जात वाली को बड़ी जात के घर में। तो यही सब इन्हीं इन्हीं के लिए आप Public Interest Litigation file करा सकते हैं। इसे पहली बार पी एन भगवती जी ने इन्हें मतलब इंट्रोड्यूस करवाने की कोशिश करी थी।
गवर्नमेंट पॉलिसी को फरमान परफॉर्म करना, इन सब के लिए PIL की ज़रूरत पड़ती है हमको। आगे है जनहित याचिका के लाभ। जनहित याचिका के लाभ यानी कि एडवांटेज ऑफ एडवांटेज ऑफ जनहित याचिका। तो यह कानून को स्पष्ट करता है, सुनिश्चित करने के लिए सार्वजनिक निकाय यानी पब्लिक बॉडीज़ को पकड़ो कि वे सही ऑपरेशन बताते हैं, उनकी शक्तियों के डिस्पैच के अंदर प्रॉपर वर्क करते हैं। न्यायाधीश को कानून का एक्सप्लेनेशन की परमिट देकर कानून की सहायता और विकास करना। कमज़ोर लोगों को एक प्रमुख मैटर को अपना आवाज़ दें, इसके अलावा उनकी राइट्स की एडवोकेसी करने के लिए एक मंच प्रदान करना। सतर्क नागरिकों को एक प्रॉपर सोल्यूशन मिल सकता है क्योंकि कोर्ट फीस की नॉमिनल रेट है, यानी कि इसमें जो फीस होता है वो बहुत ही नॉमिनल सा फीस होता है, ऐसा कुछ नहीं है, कोई भी करवा सकते हैं, मैं करवा सकता हूँ, आप करवा सकते हैं, कोई भी करवा सकता है। इसके अलावा ह्यूमन राइट्स, कंज्यूमर वेलफेयर और एनवायरनमेंट के क्षेत्र में भी किया जा सकता है। अब सवाल आता है जनहित याचिका दायर कहाँ करना है। तो देखो, जो जनहित याचिका है वो दायर करना कहाँ पे है, तो अब उसके बारे में हम जानेंगे। तो पोजीशन बेसिस पर हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट में जनहित याचिका फाइल की जा सकती है। दोनों अदालतों जनहित याचिका का प्रॉब्लम सॉल्व करने की पावर रखती है। यार एक बात बताता हूँ मैं आपको, आपको भी काम आएगा। जो हाई कोर्ट है ना, वो high court is wider than supreme court, यानी कि हाई कोर्ट में ज़्यादा मामले होते हैं as compare to supreme court. तो आ, लोगों को लगता है कि सुप्रीम कोर्ट बहुत ही बड़ा है। हाँ यार, सुप्रीम कोर्ट बड़ा है, जब कुछ कहीं, जब इंसाफ कहीं नहीं मिलता तो सुप्रीम कोर्ट में मिलता ही मिलता है, लेकिन जो हाई कोर्ट है उन पे ज़्यादा काम है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट पे कम काम है। देखो अब आता है यहाँ पे हमारा जो Public Interest Litigation. कोई व्यक्ति लोगों की भलाई के लिए कोर्ट में जनहित याचिका फाइल करा सकता है, ये तो यार मैंने आपको बता ही दिया मेरे ख्याल से। आ, लगता है ये रिपीट हो गया यार फाइल। हाँ यहाँ से पढ़ते हैं। जनहित याचिका का प्रारूप, यानी कि जनहित याचिका के प्रारूप में निम्नलिखित प्रक्रियाएं है। सुप्रीम कोर्ट ड्राफ्ट में पिटीशन का नाम और डिफेंडेंट का नाम है। ड्राफ्ट को भारत में चीफ जस्टिस को लिखा जाना चाहिए, यानी कि सीजेआई को लिखा जाता है। इसके अलावा आवश्यक घटना को भरने के लिए ड्राफ्ट के सब्जेक्ट पर आगे बढ़ें।
भारत में जनहित याचिका करने की प्रक्रिया क्या है? ठीक है, IPL के मामले में कार्यवाही अन्य मामलों की तरह ही शुरू होती है, यानी कि PIL, IPL नहीं है ये PIL है ये, ठीक है, PIL. न्यायाधीश प्रक्रियाओं के बीच होने वाले प्रदूषण, पेड़ के कटने, समस्याओं या फेम टू फेम, मतलब आप ये समझ लो कि किसी भी चीज़ से रिलेटेड अगर बहुत, अगर आप पे कोई दिक्कत होती है, आपके साथ कुछ बुरा होता है तो आप केस करते हो उसके खिलाफ जिसने आपके साथ किया। लेकिन अगर बहुत सारे लोगों को हो रहा है, यानी कि सौ, दो सौ, चार सौ, हज़ार, चार हज़ार, दस हज़ार, एक लाख, दो लाख, चार लाख, एक करोड़, दो करोड़ लोगों के साथ अगर कुछ भी नुकसान हो रहा है तो वो केस नहीं होता, वो PIL करते हैं। ठीक है, तो यही है PIL और इसमें यार कुछ खास है नहीं। और देखो PIL क्यों और हमें PIL की आवश्यकता क्यों है, तो यार मैंने आपको बता ही दिया है कि इसमें यही होगा कि बहुत सारे लोगों के लिए होता है ये, अपनी कानूनी शक्तियों के भीतर जो होता है वो यही सब एक महत्वपूर्ण मुद्दे पर प्रकाश डालते हुए ध्वनि रहित और कमज़ोर के लिए आवाज़ प्रस्तुत करें, यानी कि एक बंदा बहुत सारे लोगों के लिए लड़ सकता है। इसका ये मतलब हुआ कि नहीं, मैं अगर PIL दायर करता हूँ तो वो अपने लिए पर्सनल इंटरेस्ट के लिए कभी PIL दायर नहीं होता, ये बता दो। पर्सनल इंटरेस्ट यानी कि एक बंदा, मेरा खुद का उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं होता कि मेरे लिए हो रहा है। और कोर्ट से यानी कि इसी में, और PIL पे यार जहाँ तक मुझे पता है कि PIL पे बहुत ही जल्दी आपका वो आ, आता है। तो यार मैं आपसे कहता हूँ कि बहुत ही मेहनत से मैं वीडियो बनाता हूँ, आशा करता हूँ आपको समझ आ गया। ये बहुत छोटा टॉपिक है PIL, कुछ भी खास नहीं है इसमें। एन भगवती ने लाए थे PIL को। तो इसी के साथ विदा लेता हूँ, फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में। जब तक के लिए बोलो बोलो जय हिंद, वंदे मातरम।